Hello everyone, welcome back to my channel. तो फाइनली मेरा घर सज गया है, तो चलिए कराते हैं आपको Hometour. काफ़ी लोग लोग परेशान थे कि अभी तक तुम्हारा घर सेट नहीं हुआ, अभी तक तुम्हारा घर सजा नहीं है, तो अब मेरा घर सज गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है मेरा मेन डोर। तो वहाँ पर मैंने इस तरह से साइड में वॉलपेपर लगा दिया है और नीचे रखा एक शू रैक, और शू रैक के ऊपर मैंने ये लगाया है please leave your shoes and slipper outside. ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा था तो मैंने इसको हैंग कर दिया। और उसके बाद एक छोटा सा शू रैक रखा है जिसमें बाहर की चप्पलें होती हैं, हम लोग जब भी बाहर निकलते हैं वहाँ से पहन के चले जाते हैं। और उसके बाद अंदर आएंगे, ये है मेन डोर। तो यहाँ पर मैंने डी डी एल जे वाला घंटा टांग के रखा है। उसके बाद और अंदर आएंगे, ये सेफ्टी गेट है और उसके बाद ये वाला गेट है। तो यहाँ पे मैंने ईविल आई लगाई है, माशाल्लाह से मेरे घर में नज़र ना लगे किसी को, तो इस तरह से मैंने इसको हैंग करके रखा है। इसके बाद आएंगे, ये है हॉल और या इसको ड्राइंग रूम भी बोल सकते हैं और इसको बैठक रूम भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको डेकोरेट किया है। तो चलिए आपको दिखाते हैं पूरा घर। तो ये मेरा रेंटेड हाउस है, थ्री बी एच के। तो उसी हिसाब से मैंने इसको डेकोरेट किया है। ये ब्लू कलर का जो दिख रहा है ये शू रैक है। अभी ही हम लोगों ने फ़िलहाल जल्दी बनवाया है क्योंकि अभी हम लोगों ने घर में काम लगवाया था, कारपेंटर को बुलाया था, तो शू रैक बना है और किचन बना है और अर्श का बेड बना है, काफ़ी कुछ बनाया है। तो चलिए एक एक करके आपको दिखाते रहेंगे। तो यहाँ पर जो सोफ़े पे एक कवर डला हुआ है ना, ये मैंने खुद बनाया है। तो मेरे पास पुराने कर्टन पड़े थे, पर्दे पड़े थे, उसको मैंने काट के किनारे किनारे साइड में लेस लगा दिए। तो काफ़ी कुछ मैंने अपने हाथों से किया है क्योंकि मुझे अपने हाथों की बनाई हुई चीज़ लगाना काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए टाइम भी लग जाता है को घर को डेकोरेट करने में। तो हॉल के बाद सामने ये मेरा रूम दिख रहा है, लेकिन उससे पहले मैं दिखाऊंगी इसके साइड वाला रूम। तो साइड में ये सबसे पहले एक आता है कॉमन वॉशरूम। वॉशरूम के बाहर गेट में मैंने इस तरह से लगा दिया है। तो ये एक बेडरूम है और थोड़ा बहुत स्टोरेज रूम भी कह सकते हैं इसको। तो यहाँ पे जो बेड डाला है ये भी पुराना बेड था, मैंने पिछले वीडियो में डाला था, इसको मैंने पेंट किया था। तो इसके साइड बॉक्स रह गए थे पेंट करने के लिए, तो उसको भी मैंने पेंट कर दी कर दिया। तो टाइम लगता है धीरे धीरे चीज़ों को करने में ना, इतनी जल्दी नहीं होता। अभी सामने इस तरह का ये जो रखा है ना, इसको भी पेंट करना है।
तो सामने दिख रहा है आपको किचन तो ये मेरा छोटा सा प्यारा सा किचन। तो पहले इस किचन में कुछ भी नहीं बना हुआ था, लेकिन अब काफ़ी कुछ बन गया है। तो ये देखिए किचन का मतलब नीचे का पूरा हम लोग ने उनको बोला था जिनका घर था कि नीचे का पूरा किचन बनवा दीजिए। तो उन्होंने पूरा नीचे का बनवा दिया और ऊपर के में हम लोगों ने माइका चेंज करा दिया। ऊपर जो बॉक्स लगे थे आपने पिछले वीडियो में देखा होगा। तो तो यहाँ साइड में मैंने माइक्रोवेव रखा है और उसके ऊपर रखा है एयर फ्रायर। तो ये मेरी अम्मी ने मुझे एनिवर्सरी पे गिफ्ट किया था, तो ये वही रखा। अभी तो मैंने इसको यूज़ नहीं करा, बस अब सेट हो गया, अब इसको यूज़ करेंगे। तो ये देखिए ऊपर की तरफ मैंने साइड में पूरे मसाले वगैरह रखे हैं और सामने ऑयल की ऑयल रखा है, थोड़ा सा स्पून वगैरह रखे हैं और ये बर्तन धो के रखने वाली डलिया है। सामने कप रखे हैं और ये मेरा मिक्सर ग्राइंडर है, ये मेरा फ्रिज है। तो छोटा सा किचन है, बहुत ज़्यादा इसमें नहीं बना है कि अगर बहुत ज़्यादा बनता ना तो बहुत अच्छे से सेट हो जाता है। तो चलिए सामने है अर्श का रूम, तो चलिए इसको दिखाते हैं। यहाँ पर मैंने इसको, इसका बचपन का ये टॉय है, इसको मैंने इसको हैंग कर दिया, इसमें लगा दिया है। तो चलिए दिखाते हैं आपको। तो अभी उसकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, तो उसकी क्लास चल रही है, तो फिर भी मैं दिखाती हूँ आपको चुप्पे से। तो ये उसका बेड है, ये बेड भी हम लोगों ने बनवाया है। मैं इस तरह से मैंने ये कार्ड के जो मैंने वीडियो डाला था इस तरह का मैंने लगा दिया। कर्टन भी मुझे इत्तेफाक से मैचिंग का मिल गया, तो मैंने कर्टन भी इस तरह का डाल दिया है। ये रहा उसका मेडल, ये चेस में वो जीता था, तो उसका मेडल को भी मैंने यहाँ टांग दिया है। तो ये रहा मेरा बेडरूम, तो चलिए अंदर से दिखाते हैं। तो ये वाली वॉल मैंने प्लेन छोड़ी, अभी इसमें कुछ भी नहीं लगाया है। इसके साइड में वॉशरूम और सामने जो दिख रहा है वो सिटिंग एरिया में हम लोग नीचे बैठ के खाना खाते हैं या कभी नीचे बैठ के मतलब कुछ काटते हैं काम वगैरह नीचे। ये रहा मेरा बेड, तो नीचे भी बैठना काफ़ी अच्छा लगता है, कभी कभी इसमें लेट भी जाते हैं नीचे। तो बेड के ऊपर हम लोगों ने इस तरह से लगाया है लव। और बेडरूम में मैंने बहुत कुछ नहीं रखा है।
और ये रही मैं, हाय मेरा नाम है तरन्नुम और आप देख रहे हैं मेरे वीडियो को। तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल का नाम है Tarannum Ahmed Think Positive. तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और लाइक ज़रूर करना। तो चलिए आगे का दिखाते हैं आपको। तो चलिए लेके चलते हैं आपको बालकनी, जो बहुत ही अच्छी है, बहुत भी बड़ी बालकनी है और इसकी एक स्टोरी भी है, वो भी मैं आपको ज़रूर सुनाऊँगी। तो इसको बालकनी को हम लोगों ने कल ही इसको पूरा साफ़ किया था, इसको, इसके पेड़ पौधे वगैरह जो भी थे उसको सब अलग करा, साफ़ सुथरा किया। यहाँ पर ये टेबल डाली, चेयर डाली, सब कुछ करा, मतलब पूरा डेकोरेट कर दिया। और रात में इतनी तेज़ आंधी आई और बारिश आई, सब कुछ ख़राब कर दिया, पूरा टोटल गंदा हो गया था, सब कुछ मैंने अंदर कर दिया। उसके बाद आज सुबह मैंने फिर से इसके यहाँ की सफाई करी और फिर से मैंने यहाँ सब कुछ फिर से सजाया। तो बड़ी मेहनत लगती है सब करने में तो। और आप लोग सिर्फ एक लाइक करना है आपको, एक लाइक करने से कुछ नहीं जाता आपको, तो एक लाइक ज़रूर कर दिया करिए। तो यहाँ पर देखिए पौधे भी खाद वाद वगैरह डाल दिए और पौधे, कुछ पौधे प्लांट आए हैं और कुछ प्लांट अभी आना बाकी रह गए हैं, लेकिन जो पॉट है पूरे तैयार है, इसमें सिर्फ ला के इनको लगाना है। तो बाहर का एरिया हम लोगों ने इस तरह का बनाया। बाहर बैठना बैठना है ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। सर्दियों में तो मैं बहुत ही ज़्यादा बैठती हूँ और गर्मी में मैं जब मौसम अच्छा होता है तब आके बैठती हूँ। तो फ़िलहाल अभी तो थोड़ी धूप निकल आई है और मौसम थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, अदल बदल रहा है, कभी धूप आ रही है कभी छाँव आ रही है। तो ये देखिए कितना हरियाली दिख रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो कैसा लगा वीडियो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो चलिए बाय बाय।